गुड मॉर्णिंग आलाफ यू आए निलंतिवारी बच्चो मैं आज आपको हिंदी में दिल और महीनों के बारे में पढ़ाँ होगी ठीक है आईए हम जानते हैं पर सबसे पहले ये जाने की एक हफ्ते में कितने दिन होते हैं ठीक है रविवार, सोमवार, मंगरवार, बोद्वार, ब्रस्पतिवार, ब्रस्पतिवार को बहुत दों गुरुवार भी कहते हैं शुक्रवार और शन्वार ठीक है यानि कि एक तरीके से हम कहन सकते हैं कि साथ दिन मिलकर के एक हफ्ता बनाते हैं या एक हफ्ते में साथ दिन होते हैं अभी हमने आपको साथ दिनों के बारे में बताया अब हम आपको बारा महीनों के बारे में बताते हैं एक साल में कितने महीने होते हैं? 12 महीने होते हैं. आए हम उन महीनों को जा दें. जर्बरी, पहला महीना कौन सो होता है? जर्बरी, फर्बरी, मार्च, अप्रेल, मई, जून, जुलाई, अगर्ज, सित्रमबर, अक्टूबर, नौमबर, दिसंबर. यानि कि दिसंबर हमारा सार का आखरी महीना होता है. ठीक है? अभी हमने आपको 12 महीनों के बारे में बताया. आप ये जान लेजे कि एकतर किसम ये कह सकते हैं कि 12 महीने मिलकर के एक साल बनाते हैं या एक साल में 12 महीने होते हैं. ये 12 महीने हमारे तीन मौसम के अनुशार बटे होते हैं. जैसे जन्वरी, जैसे नौमबर, दिसंबर, जन्वरी, फर्वरी ये हमारे जाड़े के मौसम है. ठीक है? उसके बाद हमारा मार्च, अप्रेल, मई, जूम. ये हमारा गर्मी का मौसम है. फिर जुलाई, अगर, सितंबर, अक्ट्यूबर. ये हमारे वर्साद के मौसम होते हैं. ठीक है? अभी हमने आपको दिन और महीनों के बारे में पढ़ाया. सारे बच्चे इसको अपने गार में पढ़ेंगे. जहां कहीं कोई भी परिशानी होगी, हम आपको फिर से बताएं और हे बच्चे आपको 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 आपको.